Hello everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी ना शाम का टाइम है, इस वक्त अभी पाँच बजे हुए हैं और अभी बन रही है हमारी शाम की चाय। और मौसम काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो गया है जब से बारिश हुई है। तो शाम की जो चाय है पीने के बाद फिर हम अपने सारे काम शुरू करेंगे। तो जैसे ही शाम की चाय हो जाती है, इसके बाद मैं फटाफट से लग जाती हूँ खाना बनाने में, जो भी रात का हमारा खाना होता है। बहुत ज़्यादा मैं टाइम नहीं लगाती हूँ, जल्दी से ही सारे काम करती हूँ। और जैसे कि आप सबको पता है कि ठंड काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है, तो इस टाइम पे मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे जितने भी रात के काम हैं ना, जो खाना बनाना और किचन की साफ़ सफाई वगैरह जितने भी रात में काम होते हैं मेरे, मैं वो सारे काम टाइम से कर लूँ। इसीलिए मैं शाम को जल्दी ही ये सारे काम स्टार्ट कर देती हूँ। तो चाय पीने के बाद तुरंत से मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पर बन, बन रही है हमारी सब्ज़ी। तो सब्ज़ी मैं आलू और गोभी की बना रही हूँ और यहाँ पर बस मैं बहुत सिंपल सा ही खाना बनाती हूँ रात में, बहुत ज़्यादा मसाले वाला खाना हमारा नहीं होता है। चाहे मैं कोई भी सब्ज़ी बनाऊँ, बहुत सिंपल सा होता है। तो रात का खाना हल्का होना भी चाहिए और साथ ही बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। तो बस यहाँ पर मैंने सिंपल वाली सब्ज़ी आलू और गोभी की बनाई है। तो सबसे पहले मैंने जीरा और मेथी से तड़का लगाया है और उसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटी हुई हरी मिर्च और उसमें आलू डाल दिए हैं, साथ ही मैंने गोभी भी डाल दी है। और जब ये गोभी और आलू थोड़ा सा ब्राउन हो जाएंगे ना, भुन जाएंगे, इसके बाद इसमें हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे। साथ ही इसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और फिर इसको अच्छे से चलाएंगे। जब ये टमाटर अच्छे से गल जाएंगे ना, तो इसके बाद इस सब्ज़ी में पानी डाल दूँगी। और आज मैं आलू गोभी की तरी वाली सब्ज़ी बना रही हूँ पानी डाल करके इसमें। तो ये मेरे बेटे को अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा पसंद है उसको तरी वाली सब्ज़ी, कोई भी हो, चाहे वो आलू टमाटर की हो या फिर आलू गोभी की हो। और इस टाइम पे उसकी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है तो उसको बस यही है कि मम्मा आज आलू और गोभी की सब्ज़ी बनाई है, उसको आलू गोभी की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस इसलिए मैंने यहाँ पे सब्ज़ी चढ़ा दी है। और सब्ज़ी में ना सब कुछ डाल करके टमाटर वगैरह सब कुछ गल गए थे ना, इसके बाद मैंने इसमें हल्दी नमक वगैरह डाल करके पानी डाल दिया है। तो सब्ज़ी मेरी अभी पक रही है। जब तक सब्ज़ी पक रही है तब तक मैं अपने किचन के और भी जो काम होते हैं, जो बिखरे हुए सामान होते हैं, सबको अरेंज करना होता है, वो सब कर लूँगी। तो एक तरफ मेरा खाना भी बनता रहता है और दूसरी तरफ मैं अपने छोटे मोटे काम को भी निपटा लेती हूँ। तो ये जो बर्तन रखे थे ना, ये शाम के थे, मतलब दोपहर के थे, जो कि मैं धुल करके रखी थी। इनका पानी जो है सूख गया है, अभी निकल गया अच्छे से, तो मैं इनको लगा दूँगी स्टैंड पे।
और देखिए काम करते करते ही ना मेरी जो सब्ज़ी है वो बन गई है। ये देखिए कुछ इस तरीके से बनी है, आलू और गोभी की सिंपल सी तरी वाली सब्ज़ी। तो सब्ज़ी मेरी बन गई है और फिर मैं फटाफट से रोटियां बना लूँगी। अभी शाम के लगभग सात या साढ़े सात हो रहे होंगे और बच्चे जो हैं अभी खाना नहीं खा रहे थे, बोल रहे थे मम्मा अभी थोड़ा सा भूख नहीं है, थोड़ा सा भी रुक जाइए। तो बस यहाँ पे मैं आ गई थी अन्या को पढ़ाने के लिए। अन्या का कल एग्ज़ाम है तो वो अपनी पढ़ाई कर रही थी, तो मैं भी बैठ गई थी उनसे पूछने के लिए और थोड़ा सा देख लेती हूँ कि बच्चों की कैसी तैयारी है। तो जब हस्बैंड फ्री होते हैं ना तब वो देख लेते हैं बच्चों को, और जब मैं फ्री हो जाती हूँ अपने काम से तो मैं देख लेती हूँ। तो ऐसा कोई ये नहीं रहता कि मैं ही देखूँगी, मैं पढ़ाऊँगी बच्चों को या फिर हस्बैंड पढ़ाएंगे। जो जैसे फ्री हो जाते हैं ना, जैसे हमारे पास टाइम होता है उस हिसाब से हम अपना मैनेज कर लेते हैं। तो बस यहाँ पे मैं बैठ गई थी अन्या को पढ़ाने के लिए, और आरुष का एग्ज़ाम अभी कल नहीं था, इसलिए अन्या का मतलब कल एग्ज़ाम है, इसलिए मैं उसको पढ़ाने के लिए बैठी थी। तो बस थोड़ा सा टाइम जो है ना बच्चों को भी देना चाहिए। घर के काम तो बहुत होते ही रहते हैं, मतलब पूरा टाइम अगर करो तो घर के काम कभी ख़त्म नहीं होते। बच्चों को भी जो है टाइम देना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दिन भर में जब बच्चे आते हैं ना तो किसी भी टाइम पे, चाहे दोपहर हो या फिर चाहे शाम का टाइम हो, थोड़ा सा टाइम इनको भी ज़रूर देना चाहिए। दिन भर इनके साथ क्या हुआ स्कूल में, क्या हुआ, बहुत सारी बातें होती हैं ना, तो वो सब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो लगभग पंद्रह से बीस मिनट बच्चों के पास में बैठी थी और पढ़ाई के अलावा भी हम बहुत सारी बातें करते हैं कि आज क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और इसके बाद फिर मैं आ गई थी किचन में, और जब तक अभी टाइम था तो मैंने क्या किया कि सारा जितना भी मेरा खाना बना हुआ था मैं उन सबको दूसरे बर्तन में निकाल दी थी। मतलब जो सब्ज़ी बनी हुई थी उसको मैं निकाल दूँगी दूसरे बर्तन में, कढ़ाई को मैं खाली कर लूँगी। और सबसे जो जल्दी वाला मेरा काम होता है वो होता है बर्तनों को साफ़ करने का। तो जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि मैं जहाँ पे बर्तन साफ़ करती हूँ वो एरिया बाहर है, मतलब बालकनी में मैं बर्तन साफ़ करती हूँ। तो ठंड का मौसम है ना, जैसे जैसे रात बढ़ती है वैसे वैसे ठंड भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है। तो मुझे सबसे जल्दी होता है कि मैं बर्तन जल्दी से साफ़ कर लूँ। तो मेन मेन जो बर्तन होते हैं, जैसे अभी किसी का खाना हुआ नहीं है तो ये जितने भी सारे बर्तन हैं, तवा और, और ये रोटी बनाने का बहुत सारे जितने भी बर्तन हैं ना, ये सबको मैं ले जाऊंगी और साफ़ कर लूँगी। ये कढ़ाई भी, तो सारे बर्तन साफ़ कर लूँगी। और फिर बाद में जो खाना खाने के बाद जो बचेंगे एक दो थाली प्लेट, वो सब मैं बाद में साफ़ कर लूँगी। तो अभी मैंने सारा बर्तन जो है निकाल के रख दिया है बाहर, इनका खाना रख दिया है दूसरे छोटे बर्तन में। और सबसे पहला काम है किचन साफ़ करना।
तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ अपना night routine शेयर कर रही हूँ कि सर्दियों में मैं किस तरीके से अपने घर के सारे काम जो हैं टाइम से निपटा लेती हूँ ताकि मुझे कोई दिक्कत ना हो और सारे काम आराम से हो जाएं, समय पे हो जाएं। तो इस तरीके से मैं ठंड के टाइम पे अपने सारे काम जल्दी ही निपटा लेती हूँ। कोशिश करती हूँ कि बहुत जल्दी ही ये सारे काम हो जाएं, बहुत ज़्यादा देर ना हो मुझे, नहीं तो फिर बहुत दिक्कत होती है। तो बाहर सबसे ज़्यादा तो बर्तन साफ़ करने में प्रॉब्लम होती है क्योंकि यहाँ पर ठंड इतनी ज़्यादा लगती है ना कि फिर हाथ जो है ना वो सुन्न पड़ जाते हैं, पता ही नहीं चलता। तो इसलिए मैं ये सारे काम जल्दी ही अपने स्टार्ट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे पहले तो मैंने बर्तन रखे हुए हैं बाहर और पहले किचन को क्लीन करूँगी। और रात के टाइम पे मैं किचन को बहुत ज़्यादा विम बार वगैरह से नहीं क्लीन करती हूँ। जिस दिन किचन गंदा होता है मैं उसको सुबह ही अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। रात में मैं कोशिश करती हूँ कि मेरा जो काम है वो जल्दी वाला हो, तो इसलिए अभी मेरा जो किचन है रात में ज़्यादा डीप क्लीन करने के लायक नहीं रहता है, ये साफ़ सुथरा रहता है। बस इसमें रोटी बनाने के बाद जो आटा वगैरह गिर जाता है, थोड़ी बहुत सब्ज़ी का वो रहता है, बस इसी को क्लीन करना रहता है, तो ये आसानी से हो जाता है। तो मैंने बस गीला कपड़ा करके किचन टॉवल से ही इसको पोंछ दिया है और पूरा जो किचन प्लेटफॉर्म है और गैस चूल्हा है तो बस इसको अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है। फिर मैं आ गई हूँ फटाफट से बर्तन साफ़ करने के लिए। और बर्तन साफ़ करना मेरे लिए ठंड के मौसम में ना, रात में खासकर ठंड के टाइम पे एक बहुत बड़ा टास्क ही लगता है। लेकिन फिर आप अगर कोई भी काम करते हो ना तो फिर आपकी आदत हो जाती है और जब आदत हो जाती है तो फिर इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन मैं इस चीज़ को हमेशा ध्यान देती हूँ कि मैं कोशिश करती हूँ कि हमेशा ही अपना ये जो रात का काम है ना बर्तन वगैरह साफ़ करने का, तो मैं टाइम से कर लूँ, क्योंकि जब खुद को ये काम करना ही है, मतलब करना तो है ही ये काम, बर्तन साफ़ करना ही है रात में। हमेशा ही मैं रात में किचन को साफ़ कर लेती हूँ और बर्तन को भी साफ़ कर लेती हूँ। तो फिर इन सब चीज़ों को मैं थोड़ा सा अपने हिसाब से मैनेज कर लेती हूँ कि मुझे ये काम पहले कर लेना है। तो इसलिए अभी यहाँ पर देखिए बातों बातों में बर्तन भी साफ़ हो चुके हैं। और बस बर्तन साफ़ करने के बाद यहाँ की जो बालकनी है ना, इसको भी मैं अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और पानी काफ़ी ज़्यादा ठंडा है इस टाइम पे। अभी क्या आने वाले कुछ दिनों में ना ये और भी ज़्यादा ठंडा हो जाएगा, तो थोड़ा सा दिक्कत उस टाइम पे और भी ज़्यादा हो जाती है, लेकिन फिर भी मैं कर लेती हूँ, मेरी आदत हो चुकी है। और यहाँ पर पानी गिर गया है, बर्तन की जो टोकरी रखी हुई थी ना तो उसके नीचे काफ़ी ज़्यादा पानी गिर जाता है, तो फिर मैं उसको भी पोंछ दूँगी ताकि जो किचन है वो सूख जाए अच्छे से।
पानी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर रुक जाता है, तो फिर मैंने इसको भी साफ़ कर लिया है। और किचन का जितना भी काम है वो हो चुका है और सबसे लास्ट बारी आती है सारे कपड़ों को सुखाने की। ये कपड़े ना सूखते बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ठंड का मौसम है, तो आप कितना भी मतलब धूप में डाल दो लेकिन थोड़ी बहुत इनमें नमी रह जाती है। तो इन सारे कपड़ों को मैं फैला देती हूँ यहाँ पर बरामदे में और सबसे ज़रूरी इम्पोर्टेंट काम यही है। और अभी लगभग साढ़े आठ पौने नौ हो गए होंगे और मेरा सारा काम हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये था आज का मेरा night routine विंटर का, विंटर स्पेशल। तो चलिए फ्रेंड्स आज के इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करूँगी। आई होप आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, good night.